नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है तो रियल ऑथेंटिक आप सभी को Online Adda For Study YouTube channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई लेटेस्ट अपडेट के साथ, लेकिन उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट को लेकर, जो कि संबंधित है प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर दो प्राइमरी शिक्षक भर्ती बहुत ज़्यादा फेमस है। एक वो प्राइमरी शिक्षक भर्ती जिसका विज्ञापन 2018 में निकाला गया था उनहत्तर हज़ार पदों के लिए, और दूसरी नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती तो हमेशा फेमस रही है, जैसा कि आप जानते हैं, और होनी भी चाहिए क्योंकि बीएड और बीटीसी करने वाले अभ्यर्थी इसके लिए प्रयास करते हैं। अगर बात की जाए दोनों ही अपडेट के बारे में, तो पहली अपडेट कोर्ट से आपको देखने के लिए मिलती है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर जो आरक्षण विवाद को लेकर मामला सिंगल बेंच की तरफ से डबल बेंच में गया था, सिंगल बेंच ने आदेश दिया था कि डबल आरक्षण प्रक्रिया को रद्द करते हुए यहाँ पे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सिंगल आरक्षण देते हुए अभ्यर्थियों का चयन किया जाए। अब उस संबंध में चयन सूची रद्द करके नई चयन सूची जारी करने का आदेश था, लेकिन इस आदेश के खिलाफ अभ्यर्थी हाईकोर्ट चले गए और डबल बेंच में इस मामले को लेकर आज फिर से सुनवाई होने वाली है। आज इस मामले को लेकर देर शाम तक सुनवाई देखने के लिए मिलेगी और चार बजे के बाद जो भी अपडेट रहेगी मैं आप सभी को वीडियो बनाकर हंड्रेड परसेंट दे दूंगा। फिलहाल इस आज होने वाली सुनवाई उनहत्तर हज़ार प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन के लिए, क्योंकि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन का इंतजार लगातार अभ्यर्थी कर रहे हैं। सरकार की जो प्राथमिकता देखने के लिए मिलती है, कभी यूपीटीईटी होता है तो कभी आप सभी के सामने शिक्षक भर्तियों के अंदर बदलाव देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन जब बात आती है नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, तो इसको लेकर कहीं ना कहीं सरकार हमेशा टालम टोली करती रहती है। अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर, तो आपको तीन अपडेट देखने के लिए मिलेंगी। पहली अपडेट तो ये है कि जब हाल ही में छात्रों के माध्यम से धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया था तो वहां पे ओएसडी सर से मुलाकात देखने के लिए मिली थी। उस मुलाकात के अंदर अभ्यर्थियों को आश्वासन दिया गया था कि उनकी जो मुलाकात होगी वो सीएम योगी के साथ में करवाई जाएगी और जो भी निष्कर्ष निकलेगा उसके आधार पर शिक्षक भर्ती को लेकर आपको जानकारी स्वयं सीएम योगी से मिलेगी। दूसरी अपडेट आप सभी के सामने देखने के लिए मिली थी बेसिक शिक्षा मंत्री जी को लेकर, जहां पे अभ्यर्थी ने उनसे मुलाकात करके अपने सारे मुद्दों के बारे में संज्ञान में लाने का प्रयास किया गया था कि प्रदेश के अंदर कितनी बड़ी संख्या में शिक्षकों के पद खाली हैं, चाहे वो तिरसठ हज़ार का आंकड़ा हो या फिर इक्यावन हज़ार का। इन तमाम आंकड़ों के बाद, बाद भी कहीं ना कहीं नई शिक्षक भर्ती को लेकर छात्रों को आश्वासन तो मिले, लेकिन भर्ती का विज्ञापन नहीं आया। अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन को लेकर अधिकारी क्या कहते हैं, तो इसको लेकर बेसिक शिक्षा विभाग के उच्च अधिकारियों से जब आज मुलाकात देखने के लिए मिली तो उनकी तरफ से स्पष्ट शब्दों में जानकारी दी गई नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन के लिए। उनसे पूछा गया कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन के लिए लखनऊ के अंदर लगातार धरना प्रदर्शन जारी है, सतानवे हज़ार से ज़्यादा टीचर्स के पद खाली अभ्यर्थियों की मांग भी है कि एक बड़ी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया जाए। तो यहाँ पे जब अधिकारियों के माध्यम से जवाब सुनने के लिए मिला, वो क्या कहते हैं आप ध्यान से सुनिए। वो कहते हैं कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन हो या फिर इसके अलावा कोई और विज्ञापन जो बेसिक शिक्षा विभाग के अंदर देखने के लिए मिलेगा, वो सभी के सभी जो आपको विज्ञापन होने वाले नए शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से होंगे। और जब तक नया शिक्षा सेवा आयोग नहीं बन जाता उससे पहले नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर जो काम है वो शुरू नहीं हो पाएगा। यही वजह है कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर चाहे अभ्यर्थियों के माध्यम से सरकार के ऊपर दबाव बनाया जा रहा है, लेकिन वो दबाव उतना कामयाब नहीं हो पा रहा क्योंकि प्रदेश में नया शिक्षा सेवा आयोग का अभी तक गठन नहीं हुआ है। अधिकारी कहते हैं कि जब नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन को लेकर जो भी प्रोसेस शुरू किया जाएगा वो नए शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से होगा। तो निश्चित तौर पर जब तक आयोग नहीं बन जाता उससे पहले प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए अधिकारी ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं। बेसिक विभाग के अधिकारी ये भी कहते हैं कि अगर नए शिक्षा सेवा आयोग का गठन हो जाता है और उसके साथ साथ अभ्यर्थी इसी प्रकार दबाव बनाते रहते हैं तो नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो नए शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से जारी होगा। अधिकारियों के माध्यम से इतना तक बताया जाता है कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर शासन स्तर पर हलचलें भी देखने के लिए मिलती हैं, लेकिन आयोग के वर्तमान में कार्यभार में या फिर अगर बात की जाए परीक्षा कराए जाने को लेकर सक्षम न हो पाने के चलते वो इस भर्ती को लेकर विचार ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे में सतानवे हज़ार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती हो या फिर इक्यावन हज़ार या कोई और, योगी सरकार के अधिकारियों का कहना यह है कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर शासन स्तर पर मंथन तो होता है, लेकिन प्रदेश में कोई वर्तमान में ऐसा आयोग नहीं है जिसके माध्यम से ये परीक्षा हो सके। यही वजह है कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन में देरी हो रही है। एक बार अगर नया शिक्षा सेवा आयोग बन जाता है तो नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन भी बड़ी आसानी से जारी होगा, अगर अधिकारियों की माने तो। अच्छी बात यह होगी कि नया आयोग ही बन जाए। बाकी तो जैसा कि आप जानते हैं कि आयोग बनने के बाद ही प्रोसेस शुरू होगा और आयोग में अभी थोड़ा सा समय है। अगर अगले महीने खुशखबरी मिलती है तो निश्चित तौर पे नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए एक बड़ी अच्छी और खुशखबरी वाली अपडेट होगी। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती को लेकर परीक्षा कैलेंडर की घोषणा के बारे में। यहाँ पे अगर बात की जाए टीजीटी पीजीटी को लेकर तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, अगर बात की जाए TGT PGT EXAM DATE के बारे में, जिसको लेकर पूरा का पूरा जो कैलेंडर है वो जारी कर दिया गया है। पीजीटी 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 इसी तरीके से जब हम थोड़ा सा और नीचे जाते हैं तो यहाँ पे आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाएगा। अगर बात की जाए टीजीटी के बारे में भी, जो कि 24 और 25 को देखने के लिए मिलने वाली हैं। इन तमाम को लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से जानकारी दी गई है। अगर बात की जाए इनकी परीक्षाओं की तारीखों के बारे में तो वो भी यहाँ पे आप सभी के बीच लिखे हुए हैं।
जिसको लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करते हुए जानकारी प्रेषित कर दी गई है। Government of NCT of Delhi के माध्यम से इसको लेकर नोटिफिकेशन जारी करते हुए तेईस पाँच दो हज़ार तेईस के क्रम में बताया जाता है कि यहाँ पे जो परीक्षाएं देखने के लिए मिलेंगी वो 21, 22, 23, 24 और 25 जून 2023 को करवाई जाएंगी। जिसके अंदर अगर बात की जाए डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन के अंदर ये वैकेंसी निकाली गई थी, जिसमें अगर बात की जाए पीजीटी को लेकर तो पीजीटी के जो एग्जाम है वो 21 और 22 को देखने के लिए मिलेंगे। साथ ही साथ अगर बात की जाए टीजीटी के बारे में तो इसके जो एग्जाम देखने के लिए मिलेंगे 24 और 25 को। जो भी अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन किए थे, अब समय आ चुका है कि आप लोग अपने एडमिट कार्ड निकाल लें या फिर अपने फॉर्म को निकाल लें और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे आप सभी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर जल्दी एडमिट कार्ड जारी होने वाले हैं। बाकी जैसे ही जारी होंगे तो आप सभी को जानकारी दे दी जाएगी। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर। एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर ऑर्डर रिजर्व हो चुका है। छात्रों के मन में सवाल है कि ऑर्डर कब तक जारी होगा। एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर जिस दिन ऑर्डर रिजर्व हुआ था, मैंने आप सभी को बताया भी था कि ऑर्डर में थोड़ा सा आपको और इंतजार करना पड़ेगा। उसकी खास वजह यह है कि हाई कोर्ट बंद होने वाली है। जब कोर्ट बंद हो जाएगी तो आप सभी जानते हैं कि इसको लेकर फिर कोर्ट खुलेगी आपकी जुलाई के अंदर। तो जून में ऑर्डर आने की पॉसिबिलिटी बिल्कुल नामुमकिन है। अगर जुलाई में आपका ऑर्डर आता भी है तो या तो लास्ट जुलाई में देखने के लिए मिलेगा या फिर अगस्त में भी आ सकता है। लेकिन ये बात सत्य है कि आपको डेढ़ से दो महीने इंतजार करना पड़ेगा अभी एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के ऑर्डर के लिए। फिलहाल ऑर्डर रिजर्व हो चुका है, अच्छी बात है, लेकिन ऑर्डर आने में थोड़ा समय लग रहा है, क्योंकि अगर वेकेशन नहीं होता तो 100% आपका ऑर्डर 15 से 20 दिनों के अंदर आ सकता था। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.